Himachal Pradesh में होने वाले विधानसभा चुनाव में अब ज्यादा वक्त नहीं बचा है। ऐसे में जीत हासिल करने के लिए राजनीतिक दलों ने पूरी ताकत झोंक दी है। बीजेपी से लेकर Congress तक सत्ता की चाबी को पाने के लिए पूरा जोर लगा रहे हैं। इसी जद्दोजहद में जुबानी जंग भी तेज हो चुकी है, जहां एक तरफ केंद्रीय गृहमंत्री Amit Shah Congress पर बरस रहे हैं तो वहीं दूसरी तरफ विपक्षी पार्टी भी बीजेपी पर पलटवार कर रही है। Congress प्रचार समिति के अध्यक्ष Sukhvinder Singh Sukhu ने ऐसा बयान दिया है जिससे बीजेपी को दर्द होना तय है। Himachal Pradesh में जैसे जैसे चुनाव की तारीख पास आ रही है, वैसे वैसे नेताओं के बीच जुबानी जंग तेज होती जा रही है। राजनीतिक दल एक दूसरे पर बरसने का कोई मौका नहीं छोड़ रहे हैं। खासकर Congress और बीजेपी के बीच वाक युद्ध तेज हो गया है। Congress ने गुजरात के बहाने केंद्रीय मंत्री Amit Shah को जबरदस्त जवाब दिया है। Congress प्रचार समिति के अध्यक्ष Sukhvinder Singh Sukhu ने केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah पर पलटवार करते हुए कहा कि उनके गृह राज्य गुजरात का मॉडल हिमाचल में चलने वाला नहीं है। उन्होंने Amit Shah द्वारा Congress को मां बेटी की पार्टी कहने पर कड़ा ऐतराज जताया और कहा कि Congress में लोकतंत्र है, यहां पर अध्यक्ष का भी चुनाव होता है और इसी का नतीजा है कि आज मल्लिकार्जुन खड़गे पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चुने गए हैं। दरअसल Amit Shah ने सुक्खू के विधानसभा क्षेत्र नादौन में बीजेपी की रैली को संबोधित किया था। इसके बाद उन्होंने Amit Shah पर जवाबी हमला बोला। सुक्खू ने कहा कि इन दिनों Amit Shah हिमाचल के दौरे कर रहे हैं, उन्हें गुजरात की नहीं हिमाचल की चिंता है। यहाँ चिंता ये हो रही है कि यहाँ से बीजेपी की विदाई हो रही है। उन्होंने कहा कि Amit Shah भाप चुके हैं कि हिमाचल से बीजेपी की विदाई तय है और यहाँ पर Congress सत्ता में आ रही है। इस कारण अब Amit Shah यहाँ की जनता को भ्रमित करने का प्रयास कर रहे हैं। इतना ही नहीं, उन्होंने कहा कि Congress ने हिमाचल की जनता को 10 गारंटियां दी हैं और सरकार बनते ही उन पर अमल शुरू हो जाएगा। Congress नेता priyanka gandhi ने मंडी में साफ कहा कि प्रदेश में Congress सरकार बनते ही पहली कैबिनेट बैठक में हिमाचल के युवाओं के लिए 1 लाख नौकरी देने का फैसला लिया जाएगा। अब Congress ने बीजेपी को विकास के बहाने जमकर घेरा है, साथ ही युवाओं को भी लुभाने की कोशिश की है। अब देखना होगा कि क्या जनता अब की बार बनाती है Congress की सरकार। dblive ki report.